नमस्कार दोसों आप शबी का बहुत बहुत श्वागतें दोसों आपको बता दें कि 23 परवरी के शुबह 9 बजे शे जिया दोसों यह शुमे शे आपके जुनकाल में भगवान स्री गनेश जी के शिरबास शे बहुत बड़े चमतकार होने वाले हैं जिया दोसों दरशल आपकी जानकारी के लिए बता दें कि यह शुमे बद्वार का दिन होगा यानि भगवान स्री गनेश जी का दिन होगा जो 30 सास में बगवान श्री गनेज जी का जिनके भी जिनकाल में अश्रबाद रहते हैं जिनके जिनकाल में इनका जो है हाथ रहते हैं उनके जिनकाल में हमेशा शुक शमर्दी और लावी लाव रहते हैं और यह श्रमय भी आपके जुनकाल में कुछ यसे ही घटनाई होनी वाली है जहां पर आपको अच्छे अच्छे लाग मिलने वाले हैं आपको बता दें कि बगवान श्री गिनेश जी के शुर्बास्षी यश में आपके जुनकाल में कुछ ऐसे ही बड़ी कटनाई होंगी कुछ ऐसे बड़े परिवर्तन होंगी और कुछ ऐसे बड़े चमतकार होंगी जिनसे आपका श्रमे बहुत यह अच्छा रहेगा यह श्र आपको लाब होगा गर के माहौल में शुधार होंगे पेशों के लेकर शमचाएं खत्म होंगी आर्थित तंग्यायश में आपके खत्म होने वाली है ज्यादोसों क्योंकि बगवान श्री गिनेश जी के श्रबास्षी आपको पर तेक श्रमें यह में कुछ नया करने को प् इस्तती के कारण आपका यहश में बहुत अच्छा रहेगा तो दोस्तों यह में आप वीडियो को बिल्कुल भी मिश्णा करें और शुरू से लेकर अंतर तक अवश्य देखें क्योंकि दोस्तों इनमें आप शबी महत्पुश जारकारे को जानेंगे किनेशों में तराल मे आपको किन की जत्रों को लेकर श्रावधन हैं ने होंगे, कौन श्रीकारे आपकी लिभागी शले होंगे और किन चत्रों में कारे केनेश आपको लाग की प्राप्त होगी भगवान श्री गनेश जी के शिर्बाद से आपके घर के महाल में और पारिल जों में क्या क्या शुधार होंगे तो दोस्तों अंदर तक देखेगा उश्रे पहले दोस्तों दोस्तों परिवार के शाथ किसी प्रेटना स्तल पर जाने की योजना बनेगी दोस्तों यहस में आप अपनी कार्षमता का पहत्रिन परदर्शन करेंगे और दोस्तों शभलता भी यहस में आप हाशिल करेंगे नई योजनाएं और निवेश की भी शमाना बन रही है दोस्तों परिवार की लोगों का भी भरपूर शयूग यहस में आपके उपर रहेगा इसको प्राहिए दोस्तों यहस में आपके लीशिस में होंगे ध्यान रखें कि किसी दूसरी व्यक्ति की वज़ाशे आप परिशानी में आशकते हैं जिसके वज़े से मान होने की इस्तिती भी बन सकती है। दोस्तों यश्में विद्यारतियों का अपनी पढ़ाई से ध्यान भटकेगा। तदा दोस्तों की शाथ घुमने फिरने और फिर मनलोजन में समय वैर्थ होगा। तो दोस्तों इन से आप शावदान रहें और पढ़ाई के परति अपने ध्यान को खेंदरित करने की कोशिश करें। इसको प्राण दोस्तों यश्में आपके लिए जिसमें होगे। दोस्तों काफी दुनों के बाद प्रिस्तिती आपके मन जिसी बनेगी। दोस्तों आपको मिल रहे आर्थिक फायदे की वज़श्वे आप अपने लक्षियों को यह प्राप्त करेंगे और दोस्तों यह आपके लिए आशान होगा दोस्तों आपके दोरा बनाएगी यह उजना में वास्तिव्दा का रूप देने के लिए आपको केवल एक गरता की जर्रत होँगी तो दोस्तों इस पर ध्यान दें इसके उपरान दोस्तों यहस में आपके रिजिशी में होंगे आपके दिंजरे के लिए जो समय होंगे दोस्तों आपको किशी ऐसे शुरोत से धन मिल सकता है जिसके बारे में कभी आपने कलपना भी नहीं की थी दोस्तों आपके दिड़े एक तो था युवाओं को competition या फिर परिशा में उचित परिणाम हासिल होने से कुछ माय से भी रहेगी कुछ लोग जलंग की भावनों से आपको परिशान भी यश में कर सकते हैं दोस्तों यश में आपके बारे में सब गलत भी अफ़ा पहला सकते हैं दोस्तों यश में धहरी और Gur Gir一下 बना कर रखने का आपके लिए इस्चा में होगा इसके प्राइद दुषमें आपके लिए जिवन में धीमेगती से परिगती देखना आपको अस्वस्त बना रग सकता है दोस्तों अधिकतर लोगों के प्रति आपकी जो नराजगी बढ़ने के वज़र से किसी भी relationship को ठेक से निमा पाना आपके लिए थोड़ा सा कठीन भी हो सकता है गुसे को काभियों में रखने से यह में आपकी पिस्तियां जो अनुकुल हो सकती है तो दोस्तों इस पर जो है आप अधिक ध्यान देने की कोसिस करें इसको प्रांद दोस्तों यह अश्में आपके लिए जो समय होगे दोस्तों सबसे अच्छी बात यह रहेगी कि यह अश्में आप अपनी पूराने या फिर दकी अनुर्शी मानस्जिक्ता को बदलने के लिए प्रयाश करेंगे दोस्तों पड़े बुजरों की शला वो फिर मार्दर्शन का अनुर्शरन करना आपके लिए लाबदायक शावित होगा दोस्तों यह अश्में ध्यान अध्यात्म या फिर योगा की तरफ आपका रुज़ान बढ़ेगा वही दोस्तों इसको पराद आपके लिए शामें होगे आर्थिक मामलों पर गंबिर्टा से विचार करना आपके लिए अवश्यभ होगा दोस्तों दोपर बाद जो जो समय होगे अस्त्य वेस्त वैक्तित होगा कुछ पारिवर एक मुद्य परिशान कर सकते हैं दोस्तों आपका आत्मिश्वास यसमी डगमगा सकता है और दोस्तों वेर्थ की उल्जनों में भी आप फंश रकते हैं तो दोस्तों अपने वाननी पर स्वहिम रख के कालियों को करें यह आपके लिए भैतर होंगी इश्वास यसमी आपके दिंचरिया के लिए जुसे में होगी दोस्तों आपके प्रस्तिती में अचानक शिष्ष सकारत्मत बदला भी दिखेगा जिस मोके का आपको कापी दिनों से इंतजार था दोस्तों वही वह मोका जो है यश में परिचित द्वारा प्राप्त हो सकता है दोस्तों यश में आपके दिखतर एक्षा यश में पूरी हो सकती है दोस्तों इसको प्रांद आपके जिसे में होंगे राज की कारी किसी की मदद से सबल होंगे विद्याती तथा युवाओं को इंट्रुव्यो या फिर परिशा आदी में शवलता भी मिल सकती है इसलिए दोस्तों और अधिक मेहनत करें और विवाश अमारों आदी में जाने का भी अवसर आपको प्राक्त हो सकता है दोस्तों तमाम तरकी गतिडियों में भी याश में आपकी वैस्ता बने रहेगी इसके उपरांदी दोस्तों याश में भूमी आदी के क्रिये विक्रिये में कारियों को जो है बहुत अधिक शावधानी पूर्वक करें ये आपके लिए बैतर होंगे दोस्तों भूश की युजनाओं को लेकर याश में भागदोर की अधिक्ता रहेगी मशनली का परियोग बहुत अधिक शावधानी पूर्वक करें आलस को अपने उपर याश में हावी नो होने दें ये आपके लिए बैतर होंगे इश्क पराण दोस्तों याश में अपनी शंता से अधिक का रिक्ष लेकर आपके कारियों को करेंगे ये आपके लिए उचितनी होगा दोस्तों जिन जिस्तों में कड़ावट आई हुई है उन जिस्तों से यश्में दूरियां बना कर रखें ये आपकरीब हैतर होंगी इसको प्राइब दोस्तों यश में अगर आपकी किरेर को लेकर बात करें तो दोस्तों यश में और विशाइक ग्यत्विदियां सुचारू रूप से चलती रहेंगी प्रत दोस्तों कारेस्तल फर अपनी जो है अलग पहचान बनाने के चकर में आप अपना इमेज भी बिगार सकते हैं इसलिए दोस्तों ध्यान रखें स्वाज और विनमर बनकर अपने कारियों को अशान शे आप निप्टा सकते हैं दोस्तों सरकारी नोकरियों में इस्तित युवाओं को यश में उत्तम परेड़ा मिलेगा इसकी उप्राण दोस्तों यस में आपके करियर के लिए जिसमें होगे यस में पूरे जोस और हिमत से आप ने कामों को निप्टाने की खोशिश करेंगे प्रतों दोस्तों अपने विरुद्यों की गतिवद्यों को हलकी में नौले यदि वाईपार श्रमनित कोई कोट का जहरी में कोई मसला चल रहा है तो दोस्तों यह शुमे उच करवाईब से सम्मनित सकार्तमक परीडाम है पर सुब समचार आपको मिल सकता है इसके पराण दोस्तों यह शुमे आपके केरेड के लिए जो समय होंगे आपके वाईशाय के लिए जो समय होंगे दोस्तों वाईपार में किसी परीचित के माध्यम से बड़ा ओडर भी प्रापत होशकता है और आप जुनून की तरह काम करेंगे दोस्तों यह शुमे सरकारी क कारियों में विजय हाशिल होंगी दोस्तों नोपरी में अपने लक्षों को पूरा करने का दबाव भी बना रहेगा जिसकी वज़त से ऑवर टाइम भी आपको यह समय करना पड़ सकता है इसके प्राइब दोस्तों यह में आपके लिए जो समय होंगे दोस्तों यह में ऑफिस शमंदी कारियों में अच्छी उपलवधियां आपको हासिल होंगी इसके प्राइब दोस्तों यह में अगर आपकी लव लाइब के लिए जो समय होंगे दोस्तों पती-पत्नी के शमंद यह में मधूर रहेंगे प्रेम शमंदों में भी सिधार और अधिक नईदेकियां बनाधान भी जल्दी ही मिलेगा इसके प्राहत दोस्तों यह समय आपके दोबरारा रखे लव पर पजल को नाकारा जा सकता है तो दोस्तों इस बात का भी ध्यान रखें अपके लव लाइप के लिए जिम्हें होंगे घर का महल शुपमें बना रहेगा और इसके लिए आप क्याहिव कराओतों कैसमों होंगे दोस्तों कि विभंटे स्वास्त ll 1000 का पूरा ध्यान रहें काम के दिखता है derecho तसमय ऐनाट कि प्रिशम होगे दोस्तों आपकी गलत दिंचेला वापे खान पान प्र नकार्पमंग अशर आपके श्वास पर पर एसकता आपको पेट खराब होना या फिर गयर जैसी परिशानी भी आपको तकलीफ दे सकता है इसके परना दोस्तों यच्ण में आपके श्वास गिलीजी समय होंगे, आपके श्यहत के लिए जी से में होंगे दोस्तों शाम तक श्वास अतिवत्तम होगा प्रतु दोस्तों यश्र में कोई दुरगटना या फिर हलकी फुलकी चोट लगने की आशंका भी बन रही है दोस्तों यश्र में वहाँ शाधनी पुरवक चलाएं बैतर होगा कि यश्र में वहाँ आप नहीं चलाएं तो आपके लिए अत्ति उत्तम होगा